बूबिंग तोर्ज देपर डिसकेशन ओफ नाव सेल बायोजी कोश्चन नमबर वन नेम्स ऑफ्लिड एंड श्वान आर असोशियेटेड वीथ थेर्य आफ सेल लीनियर्ज नहीं यह थेर्य आफ सेल लीनियर्ज वर्चो का काम था बराबर एंका नहीं था श्लिड एंड प्रस्टन कर्थी आउड नूंकलियस एस एस थेर्य लिए श्वान श्लिड श्याइशन असे ज्री बिब्स अच्बिंग तोर्थ वर्चों प्रोप्रोप्राजम इस फिसिकल बेसिक्ड वाइशन फोफ लाइफ वाइफ वाइफ पूर्कीजे फूर्थ क्वेशन प्रूश् robert hook were actually cell wall everyone knows this fifth one of the following does not follow cell theory does not follow cell theory bacteriophage because they are viruses viruses are non-cellular sixth small cells are metabolically active as they have higher surface area to volume ratio मतलब surface ज्यादा volume कम हाँ सही है दूसरा हायर न्यूक्लियो साइटोप्लाजमिक रेशियो न्यूक्लियर ज्यादा स्ट्रक्चर रहता है उसके कलन बनता है इत्थ विच फॉल्विंग फीचर्स आर रिले इत्वित मिजो के रियोटिक नुक्लियो प्रजक्याद तॉस्ट पनिले ट्र देलेश कि निक्रियो नथान प्रोष्ट प्रष्ट जिस्पहरल गे। कहुंड प्रोमिक फांदि प्रॉजाद्प्चर्स meow. रिड़क्शनिस्ट बायोलोजी मतलब एक्चुली क्या रहता है न जैसे फॉर एक्जामपल अपने किसी चीज़ को कट किया और फिर उसको ओपन करके देखा कि अपने को अंदर क्या दिख रहा है और फिर उस चीज़ का वरकिंग अपन ने डिस्कवर किया उसको बोलते रिड़क्शनिस्ट मेथड ठीक है ओपनिंग अप वाल क्लॉक टू सी हाव इट वरक्स डेट इस काल्ड एस रिड़क्शनिस्ट एप्रोच ठीक है तो ये तो सही है बायोलोजी में वैसे ही काम करते हैं काटपिट करते हैं अपन बोडी की दूसरा तो पहला स्टेटमेंट तो सही हो गया दूसरा वो तो वर्चो का काम था तो दूसरा गलत हो गया पहला सही है दूसरा गलत हो गया तो पहला सही है तो दूसरा गलत है साही है, D option, both 1 and 4 moving towards the next page that is page number 2 which statement is incorrect 10th question, smallest cell is mycoplasma which is 0.3 microns in length largest isolated single cell is ostrich egg nerve cells are the longest cells and can be seen by naked eyes human RBC is about 7 microns in diameter इसमें incorrect statement रहेगा C वाला, nerve cell longest cell है सही है लेकिनों naked eye से नहीं देख सकते neuron दिखता है, nerve cells नहीं दिखते बहुत सारे nerve cells मिरकर एक neuron बनता है, तो I will go with C option 11th, select the pair of, अच्छा मैं इसको टैली नहीं कर रहा हूं answer की से तो अगर कहीं discrepancy होगी मैंने जो answer बताया उसमें और answer की में तो मेरे को message कर देना, देख लूँगा select the pair of correct statements with respect to prokaryotic cell the genomic DNA is circular and naked, naked मतलब histone protein नहीं नहीं ना, सही है वहला तो सही है large linear DNA, outside the genomic DNA is known as plasmid गलत हो गया तो 1 and 3 option B भी रहेगा, option D भी रहेगा, दोनों में 1 and 3 दिख रहे है मेरे को तो both B and D, तुमने जो भी मार किया है correct रहेगा polysome is polysome मतलब एक ही mRNA लेकिन उसके उपर बहुत सरे ribosomes attach हो जाते है prokaryotes में मिलता है तो RNA plus ribosome, mRNA plus ribosome, B option B for bad 13th, cell wall is the secretory product of cytoplasm ठीक है cytoplasm में lumazome वगरा भी मिल जाएंगे नहीं है, lumazome तो अपने को उधर मिलेंगे ठीक है लेकिन अब यहाँ पर वैसे वह कोई option भी नहीं है cytoplasm में मार करेंगे क्योंकि ultimately जो भी चीजे वो reaction से cytoplasm में ही बनेगी, कोई भी chemical तुमको लगेगा तो cellulose वगएरा तो अपन cytoplasm में मार करेंगे 14th which is the thickest wall layer secondary wall क्योंकि वह एक्रीशन से बढ़ता है तो secondary wall should be the thickest wall layer मेरे इसाप से तर्शरी वाल तर्शरी वाल तो बहुत नहीं तर्शरी वाल तो बहुत थिन रहेगा और primary wall accretion से ग्रोही नहीं होता है वो तो interception से ग्रोह होता है secondary wall ही रहेगा सही है secondary wall will be the thickest ठीक है ओके फिर 15th torus is found in India मैंने pits में पढ़ाय हुआ है border pit में present रहता है torus यह water के flow को regulate करता है 16th sale wall was first studied by robert hook बहुत यह असान है 17th ripening foods become soft due to dissolution of pectin of middle lamella हमने cell wall वाले वीडियो में बता है भी ता jam किसान jam जो पर ब्रेड को लगा कर खाते है वो कैसे बनता है तो इसमें pectinase डालते है middle lamella को dissolve कर देते है ठीक है इंटर सेलीलर दो सेल के बीच का structure separating the walls of two adjacent cells is middle lamella rigidity in the cell wall is due to lignin dead cells में lignin रहता है इसलिए dead cells जो रहती है वो tougher रहती है as compared to normal cells the fragmoplast are precursors of cell plate देको cell wall जो बनती है न वो cell wall बनने के पहले cell plate बनती है फिर cell plate convert होती है cell wall में जब cell division होता है plant cell का तब की बात कर रहा हूं लेकिन उसके भी पहले fragmoplast तयार होता है और यह fragmoplast convert होता है cell plate में 21st one of the following is an essential organelle for cell wall formation lomasome अब lomasome आप देखो cytoplasm option ने proper lomasome दिया हुआ है तो अपन proper lomasome मार्क करेंगे अब अब यहां पर cytoplasm होता तो भी अपन प्रोपर lomasome मार्क करते 22nd the plasma membrane of human rbc consists of anxiety का data 52% protein and 40% lipids अपने discuss भी किया हुआ है ठीक है यह मैंने बताया हुआ है not a big deal is man आजाओ next page पे that is page number 3 question number 23 according to singer Nicholson which of the following are present in plasma membrane phospholipid extrinsic and intrinsic protein b option both easy 24th plasma membrane is asymmetric because lipids present in the outer and inner side of the bilayer are different सही है मतलब उनका size कम जादा रहता है extrinsic proteins are more abundant on the inner surface on the outer as compared to the outer surface सही है all you go secret are attached only to the external surface of lipids and proteins of bio membrane सही है क्यों कि वह identification का का करते साइटोप्लाजम के तरफ उनको क्या काम है I will go with all of the above 24th का यह 25th के उपर multiple choice correct questions क्यों लिटके रखा है पता नहीं multiple correct नहीं है यह सब single choice correct यह multiple correct नीट में रहता ही नहीं है according to the widely accepted fluid mosaic cell membrane model cell membranes are senior senior fluid semi fluid where lipids and integral proteins can diffuse randomly ठीक है in recent years this model has been modified in several respects ठीक है in this regard which of the following statements is incorrect incorrect कौन सा है proteins of cell membrane can travel within the lipid by layer यह सही है flip-flop movement नहीं कर सकता है लेकिन transverse movement कर सकता है proteins can also undergo flip-flop नहीं गलत हो गया B option 25th का B incorrect बताना है क्योंकि 26th fluid mosaic model of cell membrane proposed that lipid by layer with embedded proteins only lipid by layer with proteins on the ultra surface only lipid by layer coated with proteins on both surface lipid by layer with proteins of two types embedded and superficial D option सबसे बेस्ट है D for dog 27th carrier molecules facilitating transport across cell membranes are proteins of course 28th plasma membrane is elastic due to lipids first option simple 29th cell recognition and adhesion occurs due to the following component of plasma membrane glycoprotein and glycolipids actually mainly glycoprotein सी है लेकिन अक्यले glycoprotein का option नहीं है तो we will go with D यह वह अपना A, B 30th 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 31 the pigment which is not found in chloroplast is anthocyanin anthocyanin chromoplast में मिलेगा 32 the most abundant proteins in the plant world is found in rubisco rubisco 33 which of the following is the smallest cell obviously PPLO virus mark किया होगा तुमने तो गलत है virus क्योंकि कोई cell ही नहीं है इसलिए PPLO आजाओ next page पे page number 4 question number 34 term protoplasm repeat होगे का question अलग type का है लेकिन ठीक है वैसा ही है पुरकिंजे 35th which theory is most acceptable for physical structure of protoplasm salt gel theory option यह नहीं है तो colloidal theory कि उसमें पानी में चीज़े colloid रहती है dissolve नहीं होते है colloid colloid समझता होगा तुनको समझना चाहिए hope 36 in the DNA of an animal percentage of adenine is 30 then percentage of guanine will be देखो A हमेशा T के साथ bond बनाता है G हमेशा C के साथ bond बनाता है है न तो A अगर 30 है 30% तो T भी 30% रहेगा thaiamin भी तो दोनों मिलाकर 60% हो गया बच गया 40% तो 40% में 20% गवाण इन रहेगा 20% साथ रहेगा answer है 20% simple C option नहीं समझा तो message करना simple है लेकिन यह बताय होगा है मैंने adenine forms of forms of bond with thaiamin double standard DNA में और animal बोलाया तो DNA double standard ही रहेगा obviously viruses में रहे सकता है singer standard DNA बाकी सब में तो double standard DNA रहता है guanine forms of forms 3 hydrogen bonds with cytosine adenine forms 2 hydrogen bonds with thaiamin 37 centriole is found in centrosome 38 centromere is required for centromere जो chromosome में रहता है movement of chromosome towards poles यही सबसे best option है सही है best क्या मतलब यही है 39th according to fluid mosaic model अरे यार यह question भी repeat हो गया क्या repeat हो गया question अगर भी option है flip flop moment नहीं कर सकता है अपने को incorrect बता ना है इसमें लिखके रखाए कि flip flop moment कर सकता है repeated question है sorry 4040 protein synthesis in an animal cell occurs only on the ribosomes present in cytosol B option only on ribosomes attached to the nuclear environment ERC option on the ribosomes present in the nucleolus nucleolus में कोई ribosome नहीं रहता है मतलब बनते हैं महाँ पर वो ribosome factories है D on ribosome present in cytoplasm as well as mitochondria best option है animal cells में chloroplast रहता नहीं है mitochondria में protein synthesis होगा और cytoplasm में मतलब protein है और उसमें 16S RNA है 43 ribosomes are center for protein synthesis 44 centriol is found in और यार फिर से repeat centrosome 45 in which of the following would you expect to find glyoxysome glyoxysome में क्या होता है मैंने तुम को बता है था glyoxysome cycle नम की चीज़ होती है जिसमें stored fat जो रहता है seeds में उसको convert करते है carbohydrates में तो oily seeds हो रहेगी उनमें अपने को glyoxysome मिलेगा उनके sales में मतलब seeds भी sales से बना हुआ है तो वो seeds के sales में glyoxysome मिलेंगे जो oil को convert करेंगे carbohydrates में तो wheat तो starchy है तो वो तो cut हो गया endosperm of caster caster oil रहता है caster oil लब caster oily seed है तो उसमें अपने को glyoxysome मिलेंगे जिसमें glyoxylate cycle के मदद से उस oil को convert किया जाएगा carbohydrate में इसलिए B for bat B option 46th acrosome is formed by golgi apparatus क्योंकि acrosome is nothing but lysozome sperm के lysozome को acrosome बोलता है और lysozome golgi bodies से बनता है अपने को पत्र है तो acrosome भी किस से बनेगा golgi bodies से बनेगा simple moving towards the next page page number 5 question number 47 if centromere is in the middle the chromosome is called metacentric question 48 bacterial nuclear material does not contain histones 49th cell organs not covered by unit membrane is ribosome 50 the wall of bacteria consists of NAG and NAM मतलब both 1 & 2 51 enzymes connected with oxidative electron transport system are found in mitochondria बताय हुआ हलका oxidative phosphorylation वगरे oxyzoom 52 infoldings of bacterial membrane is called mesozoom 53 the arrangement of ciliary microtubules is cilia के अंदर का basal body का नहीं तो 9 plus 2 बैसल body का रहता है तो 9 plus 0 वैसे 9 plus 0 option भी नहीं है 54 in mitochondria ATP are synthesized in on surface of crystal क्योंकि ATP synthase जो enzyme है वो on surface of crystal क्योंकि उसका F1 वाला region matrix में घुसता है यार और और actual में ATP बनते है F1 वाले region में तो matrix answer बेटर रहेगा I will go with matrix यादे नहीं हो डियाग्राम FO F1 तो inner membrane मतलब inner membrane का ही तो modification है क्रिस्टे तो क्रिस्टे को यह अपन inner membrane बोलेंगे तो उसमें फसा रहता है FO लेकिन F1 जो रहता है वह matrix में बाहर निकलता है FO F1 है ना तो F1 तो matrix में रहता है F1 में actual में ATP बनता है तो I will go with matrix 55 which cell organ is connected by cell membrane and nuclear membrane cell membrane और nuclear membrane से connected है हाँ है गोल जी बोड़ी यह से तो गोल जी बोड़ी भी नहीं आएगा यहार भी नहीं आएगा मेरे कोई question ही नहीं समझा which cell organ is connected by cell membrane and nuclear membrane mitochondrial lysosome फिर तो मैं ER ही prefer करूँगा तो कि ER nuclear membrane बनाता है और cell membrane भी बनाता है मतलब basically lipid वोई बनाता है तो उसका ज्यादा connection I will prefer ER अंसर अगर गोल जी होगा तो message करना मेरे को 56 which of the following statements regarding cilia is not correct पहला तो सही है दूसरा 56th question पढ़ रहा है अपन्दा organized beating of cilia is controlled by fluxes of CA2 plus across the membrane तीसरा cilia are hair like cellular appendages इस्क चाओ था microtubules of cilia are composed of tubulin B option CA2 plus का ओगर है कोई roll call ही नहीं है 57th which of the following statements regarding mitochondrial membrane is not correct Enzymes of electron transport channel found on the outer membrane ये गलत है electron transport के सिस्ट क्रिस्टे पर रहता और क्रिस्टे एक्चुली inner membrane का infolding है तो c option गलत हो गया 58th select the wrong statement from the following both chloroplast and mitochondria have an internal compartment the thylokoid गलत mitochondria में नहीं होता है यहीं तो गलत हो गया पहला ही option गलत हो गया 59th which of the following is not a constituent of cell membrane तो proline, proline एक amino acid है अब किसी protein में proline present होंगा तो वो अलग बात है लेकिन इसा specially कुछ अलग से इसा सिर्फ अकेला proline present नहीं रहेगा ठीक है आ जाते है नेक्स्ट पेज पे देट इस पेस नमबर 6 question number 60 which one of the following powers of structure distinguishes a nerve cells from other types of cells आहां इसका answer है pericarion and dendrites 10th में तुमने dendrites पढ़ा होगा और hopefully उसके दम पे तुमको जम गया होगा इसी मैं आशा करता हूँ 9th में cell chapter में dendrites पढ़ा होगा exon and dendrites ऐसी मैं आशा करता हूँ कि उससे तुमको जम गया होगा 61 plasmid is DNA molecule extragramosomal genetic element of bacteria D option 62 reproduction in most of bacteria is by process of budding obviously eh sorry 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 binary fusion obviously 63 the wall of bacteria consists of arrey yaar Firce repeat both 1 and 2 C option 64 bacterial nuclear material does not contain histones Firce repeat 65 colorless unicellular cell wall bound spherical or rod shaped microorganism lacking organized nucleus is called bacteria फालतू question 66 in bacteria respiration occurs in साइ्टो प्लास्मिक membrane मतलब mesozoom simple है 67 surface appendages used by bacteria to attach one अरे हाँ इसका answer आएंगा Fimria अब Fimria option ही नहीं है इसमें टाइप करने वाले ने बराबर टाइप नहीं किया है किसी CRD में से किसी एक option को उसको Fimria टाइप करना होगा उसने दोनों को फ्लैजला टाइप करके रख दिया है तो ये question bonus हो जाएगा ठीक है 68 अब वो कहा computer को तो वो app को तो नहीं समझ सकता bonus करना लेकिन तुम खुद bonus कर लेना इस question को ठीक है 68 bacteria that get their energy by fermentation and for whom oxygen is lethal or cold oxygen मिला तो मर जाएंगे आइसे अने रोब दम स्ट्रिक्ली अने रोब compulsory अने रोब obligate अने रोब obligate मतलब compulsory option 69 basal bodies are associated with the development of cilia and flagella cell plate phragmoplast kinetocore cilia and flagella 70 F1 यह F1 पार्टिकल अभी बात है न उपर वाले question में F1 F1 पार्टिकल of oxygen are found in mitochondria cat bakwas 71 main difference between animal cell and plant cell lies in nutrition plant cell का autotrophic है iska heterotrophic है animals का ठीक है 72 mitochondria supply most of the necessary biological energy through oxidizing substrates of TCA cycle TCA cycle mitochondria में होता है points में लिखवा है था याद है इसा हो सकता है कि तुमको ना आया हो फिर भी 72 second question ठीक है चिंता मत करना नहीं भी आया होगा तो भी 73 functional unit in the protein synthesis is ribosome आया होगा ठीक है 74 for the rough ER is especially well developed in cells actively engaged in secretory function जो बाहर कुछ ना कुछ secret करेंगे उन में rough ER ज्यादा रहेगा ताकि उसमें फिर ribosome पर protein बन के सिधा ER में जाएगा ER उसको मोडिफाइब करके वाल जी में बेचेगा है ना इसलिए तो आजाओ कि नेक्स्ट पीच पे जैट इस पीज नंबर 7 और question नंबर है 75 mitochondria absent in यंग अर्बिसी में प्रेजेंट रहेते हैं बैक्टेरिया बैक्टेरिया में एप्सेंट रहेते हैं B option 76 endoskeleton of cell is made up of ER endoplasmic reticulum endoskeleton simple चीज़ 77 function of Golgi body is synthesis of polysaccharides glycosidation of fat I will go with both one and two 78 which controls the number of mitochondria and Golgi body in a cell ER mitochondria में तो roll नहीं है actually ER का क्योंकि mitochondria तो बैक्टेरिया है वो ER को नहीं गिनता वो अपना अपना काम करता है खुझ से पर Golgi को तो control ER ही करेगा obviously तो answer ER ही आने वाला है पर mitochondria गलत है मेरे कुझा mitochondria नहीं पटा उसमें 89 hydrolytic enzymes of lysosomes mainly function at acidic pH बताया हुआ है 8080 cell organelles can be separated by method of differential centrifugation centrifugation में बताया हुआ है S as for sedimentation coefficient 81 origin of nuclear membrane occurs from endoplasmic reticulum obviously simple 82 Golgi body are abundantly found in glandular cells क्यों क्यों gland की तरह काम करेंगे मतलब hormone secret करेंगे secret vesicles के through होगा तो vesicle का packaging करना पड़ेगा जो Golgi करता है तो उसमें Golgi ज्यादा रहेगा gland वाले cells में pituitary gland adrenal gland ऐसा 83 mitochondria will be found in abundance मतलब बहुत ज्यादा amount में अच्छे कासे amount में mitochondria मिलेगा कहां पर there is more activity due to wool there is maximum activity in the body there is least activity there is an average activity I will go with there is a maximum activity in the body ज्योंकि पहला वाला जो है वो तो temporary conditioner वी वाला option तो permanent है हमेशा ही यहां पर ज्यादा activity होगी जोइसे muscles 84 nucleolus mainly composed of DNA plus protein कुछ नहीं है और उसमें rapidly dividing cells ER is poorly developed क्योंको बड़ाबड बड़ाबड डिवाइड करना है यह डेवलप करते रहने का ज्यादा लिपीड बना कर और ER के sister नहीं है ट्यूब उस्ते आयर करने का उनको समय नहीं होता है पटापट पटापट डिवाइड करना होता है उनको तो ER poorly developed रहेगा 86 number of spokes present in central is 9 obviously 87 smooth ER is found in fat synthesizing cells क्योंकि उसमें fat बनता है सभी में मिलेगा वैसे लेकिन ज्यादा मिलेगा fat synthesizing cells में 88 membrane around vacuol is on a tonoplast बताय हुआ है 89 membrane of golgi body is derived from smooth ER क्योंकि smooth ER lipids बनाता है 90 more than one nucleus in an animal cell is called sinusite syncytial non synobium अरे यार सब देखे रखा है पर मने यह फंजाए पढ़ा थे वक्त तुमको बताय था कि syncytium और sinusitic का reason पूरा अलग है definition है ना वो कैसे बने है multi nucleated इसके हिसाब से उसका नाम है sinusite syncytium का लेकिन मैंने तुमको याद है तुमको बोला था किनलम फंजाए के वक्त की mcqs में क्या करते है mcqs में यह बताते है कि plant cells में अगर मिला तो sinusite और animal cells में मिला तो syncytium ऐसा बताते है लेकिन वह ऐसा नहीं है यह मैंने specifically तुमको बताया था पर mcqs में वैसा यह आता है यह भी बताया था तो यह mcqs यहाँ पर animal cell है answer अपन प्रिफर करेंगे syncytium ठीक है तो कुछ भी doubt होगा कुछ भी अगर नहीं पटा होगा answer किसे match नहीं हो रहा होगा तो मेरेको message करो मैं देख लूँगा explain कर दूँगा तुमको और उसके अलावा और भी कोई doubt होगा तो बिंदास्त बेजी जख मेरेको message करने का सो विद इस